हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरी YouTube channel my kitchen recipe में स्वागत है। तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी कटहल की एक अलग recipe. अगर एक जैसे कटहल खा खा कर बोर हो गए हैं तो मेरी तरह इस तरह से बनाकर ज़रूर देखिए। मैं सच बोल रही हूँ, देखने में जितना लाजवाब, खाने में उतना ही स्वादिष्ट और सबको बहुत पसंद आएंगे। ये recipe बनाने के लिए ज़्यादा कुछ मसाले भी नहीं लगेंगे, बस सिंपल है ये recipe. तो recipe बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने एक कटहल लिए हैं और इसका कांटेदार वाले छिलका हटाकर एक इंच के पीसेस में कट कर लिए हैं। इसे अच्छे से धो लेंगे। तो कटहल को धो लिए हैं। अब कटहल को कुकर में डाल देंगे। बॉईल करने के लिए आधा चम्मच नमक और दो ग्लास पानी डाल देंगे। इसे दो सीटी पर हमें उबालना है। तो देखिए मैंने कटहल को बॉईल कर लिए हैं। अब कढ़ाई चढ़ा दिए हैं। कढ़ाई में डाल देंगे तेल। मैंने पाँच चम्मच तेल डाले हैं। अब बॉईल की हुई कटहल डाल देंगे और इसे हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्राई हो गए हैं। अब इसे निकालेंगे। फिर से इसी कढ़ाई में तेल डाल देंगे पाँच से छः चम्मच। तेल गर्म हो गए हैं। अब डाल देंगे आधा चम्मच जीरा, एक सूखी मिर्ची। इसे भून लेंगे। जीरा और सूखी मिर्ची भून लिए हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे प्याज। मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज लिए हैं। दो टमाटर टमाटर नरम होने तक भून लेंगे। इसमें नमक डाल देते हैं ताकि टमाटर जल्दी से नरम हो जाए। अब कवर कर देंगे। तो देखिए टमाटर नरम हो गए हैं। एक कटोरी में ले लिए हैं एक चम्मच जीरा और चार हरी मिर्ची। मिर्ची आप अपने अकॉर्डिंग डालें। इसे पेस्ट बना लेना है। और एक कटोरी में ले लिए हैं 25 ग्राम पोस्ता दाना और आठ दस काजू। इन दोनों को मैंने पहले से ही 10 मिनट तक पानी में फूलने के लिए छोड़ दिए थे। इसे भी पेस्ट बना लेना है। तो देखिए दोनों को पेस्ट बना लिए हैं। अब ऐड कर देंगे जीरा और हरी मिर्ची पेस्ट की हुई। इसे मिला लेंगे टमाटर और प्याज के साथ। फिर ऐड कर दें पोस्ता दाना और काजू पेस्ट। पोस्ता दाना और काजू पेस्ट आधा डाल देंगे और आधा बाद में ऐड करेंगे। दो मिनट तक कच्चे को चला लें। फिर ऐड कर दें एक गिलास पानी। अब डाल देंगे फ्राई की हुई कटहल। इसे मिला लें और कवर कर दें तीन से चार मिनट तक।
इससे पहले मैंने और दो कटहल की recipe आप सभी के साथ शेयर किए हैं। अगर आपने उन दोनों वीडियो को नहीं देखा है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, चाहे तो वहाँ से देख सकते हैं।
अब ऐड कर देंगे पोस्ता दाना और काजू पेस्ट जो मैंने बचा के रखी थी। मिला लेंगे। तो हमारा कटहल की recipe बन के तैयार है। अब इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए राइस के साथ या फिर रोटी के साथ।
आज के स्वादिष्ट kathal recipe आप सबको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएगा। अगर अच्छा लगा है तो like share ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं मेरे चैनल में किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अच्छे रहिए, खुश रहिए।